सभी को मेरा प्रणाम। उठो, जागो और अपने लक्ष्य को प्राप्त करो। यह कहने वाले स्वामी विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर मैं डॉक्टर दीपशिखा पांडे आप सभी का अभिनंदन करती हूँ। मेरे पिता डॉक्टर राम रक्षा पांडे जी स्वामी विवेकानंद जी के को बहुत बड़ा आदर्श अपने जीवन का मानते आए और उन्हीं के सिद्धांतों को मानकर अपने जीवन का लक्ष्य उन्होंने निर्धारित किया। मेरे पिताजी द्वारा रचित एक कविता जो उन्होंने स्वामी विवेकानंद जी पर लिखी थी, वो कविता लेकर के आज मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हूँ। आशा करती हूँ कि ये कविता आपको पसंद आएगी और आप भी विवेकानंद जी के बातों को अपने जीवन में आदर्श के रूप में लेंगे। तो प्रस्तुत है ये कविता। उठो देश के युवा साथियों, पुनः प्रतिष्ठा प्राप्त करो। संत विवेकानंद देश का गौरव है, अभिमान करो। गौरव है, अभिमान करो। उठो देश के युवा साथियों, पुनः प्रतिष्ठा प्राप्त करो। संत विवेकानंद देश का गौरव है, अभिमान करो। गौरव है, अभिमान करो। धन्य देश है भारत जिसको संस्कृति पर सम्मान है। धर्म देश है भारत जिसको संस्कृति पर सम्मान है। त्याग तपस्या ज्ञान दान का जहाँ धर्म का ध्यान है। त्याग तपस्या ज्ञान दान का जहाँ धर्म का ध्यान है। उठो देश के युवा साथियों, पुनः प्रतिष्ठा प्राप्त करो। संत विवेकानंद देश का गौरव है, अभिमान करो। गौरव है, अभिमान करो। जब विवेकानंद जी शिकागो में जाकर के भारत का परचम लहराए थे तो उस पर है, विश्व धर्म संसद में जिसने भारत मान बढ़ाया था, विश्व धर्म संसद में जिसने भारत मान बढ़ाया था, त्याग तपस्या दान दान का जहाँ धर्म समझाया था, त्याग तपस्या ज्ञान दान का जहाँ धर्म समझाया था। उठो देश के युवा साथियों, पुनः प्रतिष्ठा प्राप्त करो। संत विवेकानंद देश का गौरव है, अभिमान करो। गौरव है, अभिमान करो। विवेकानंद जी कहते थे, छोटी बातों में मत उलझो, सबको गले लगाओ तुम। छोटी बातों में मत उलझो, सबको गले लगाओ तुम। छुआछूत और ऊंच नीच का अंतर कला मिटाओ तुम। छुआछूत और ऊंच नीच का अंतर कला मिटाओ तुम।
उठो देश के युवा साथियों, पुनः प्रतिष्ठा प्राप्त करो। संत विवेकानंद देश का गौरव है, अभिमान करो। गौरव है, अभिमान करो। एक रहोगे, एक बनोगे, भेदभाव मिट जाएगा। एक रहोगे, एक बनोगे, भेदभाव मिट जाएगा। राष्ट्र बनेगा गौरवशाली, अपने पर विश्वास करो। राष्ट्र बनेगा गौरवशाली, अपने पर विश्वास करो। उठो देश के युवा साथियों, पुनः प्रतिष्ठा प्राप्त करो। संत विवेकानंद देश का गौरव है, अभिमान करो। गौरव है, अभिमान करो। गौरव है, अभिमान करो। मैं आज बारह जनवरी विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर स्वामी विवेकानंद जी को हृदय से प्रणाम करती हूँ, नमन करती हूँ और उनके लक्ष्यों पर को अपने जीवन का आदर्श मानकर मेरे पिता, मेरे गुरु रूपी मेरे पिताजी को मैं सादर नमन करती हूँ। ईश्वर उनका आशीर्वाद हम लोगों पर बनाए रखे। धन्यवाद।